कई सारे कमीशन ये कह चुके हैं भारत में यूनिफॉर्म एजुकेशन होना चाहिए। आर्टिकल 16 कहता है सबको समान अवसर मिल, मिलना चाहिए, समान अवसर तभी मिलेगा जब सबको सब शिक्षा समान हो। जब righttoeducation act आया था 2009 में, 14 साल तक के सारे बच्चों पे righttoeducation act लागू होता था। मदरसों में कौन टीचर है सरकार को नहीं पता, मदरसों में कौन बच्चा पढ़ रहा है सरकार को नहीं पता, मदरसों में कौन सी किताब पढ़ाई जा रही है सरकार को नहीं पता। भैया मदरसों में vandemataram बोलना हराम है सिखाया जा रहा है, भारत माता की जय कहना हराम है, माता पिता का पैर छूना हराम है, कपड़ा विदेशी स्टाइल में पहनना है, दाढ़ी विदेशी स्टाइल में रखना है, सब कुछ विदेशी स्टाइल, टोपी विदेशी स्टाइल में रखना है, मतलब भारत का कुछ करना ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के जज कह रहे हैं कि नहीं नहीं मदरसा ये माइनॉरिटी का राइट है, तो कैसे माइनॉरिटी, माइनॉरिटी का राइट क्या भारत को बर्बाद करना है क्या? संविधान का उपयोग करके संविधान को खत्म करने की साजिश चल रही है और माइनॉरिटी का उपयोग करके मेजॉरिटी को खत्म करने की साजिश हो रही है। इन बीमारियों का अगर इलाज नहीं हुआ तो आने वाले समय में बहुत ही बड़ा हमारे लिए खतरा है। दुख इस बात का है हमारे माननीय जजों को धर्म और रिलीजन के बीच में अंतर ही नहीं पता।
नमस्कार, CapitalTV में आपका स्वागत है। सुप्रीम कोर्ट में भी गजब गजब चीजें होती है। यूपी सरकार, यूपी के मुख्यमंत्री वो अवैध मदरसे के ऊपर कार्रवाई करना चाह रहे हैं। मदरसों के अंदर बच्चों को मॉडर्न शिक्षा देने की कोशिश कर रहे हैं, मदरसों को बेहतर बनाने की कोशिश की जा रही है। और सुप्रीम कोर्ट है और चीफ जस्टिस जो बस कुछ दिनों के मेहमान बचे हुए हैं, रिटायरमेंट उनका होने वाला है, वो अचानक से फिलोसोफर बन जाते हैं। पता नहीं इस तरह के फैसले लेने से पहले उनको मदरसों की हकीकत के बारे में जरा सा भी इल्म होता है या नहीं होता है। अभी सुप्रीम कोर्ट में यूपी के मदरसों को लेकर के एक मामला गया, यूपी सरकार के फैसले के ऊपर स्टे लगा दिया गया। और थ्योरी क्या दी गई कि देखिए, धार्मिक ज्ञान प्राप्त करने की, धार्मिक शिक्षा प्राप्त करने की कोई बंदिश नहीं है। अजीब कहानी है। धार्मिक शिक्षा हो रही है क्या वहां, या कुछ और भी चल रहा है? और धार्मिक शिक्षा किसी को लेना ही है तो सरकार के पैसे से क्यों? धार्मिक शिक्षा अगर आप मुसलमानों के लिए आप ग्रीन सिग्नल दे रहे हो तो हिंदुओं के लिए, वेद के लिए भी क्यों नहीं खुलेगा? तो कई सारे सवाल हैं और हमेशा की तरह इस तरह के मुद्दे को कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के अंदर और समाज के अंदर लोगों के जन जागरण और लड़ाई छेड़े हुए हिंदुस्तान के पीआईएल मैन ashwiniupadhyay जी हमारे साथ हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये सुप्रीम कोर्ट को कभी-कभी क्या हो जाता है, और खास करके चीफ जस्टिस अब उनके रिटायरमेंट का समय आ रहा है, कभी तो कहते हैं कि भाई राम मंदिर के फैसले के समय हमने भगवान से ज्ञान की प्राप्ति ले ली थी और ये आंखों के सामने दिख रहा है कि कुछ इंस्टीट्यूशंस देश के अंदर में आतंकवाद का गढ़ बन गए हैं, वहां से वो फैक्ट्री बन चुकी है, उसके ऊपर अचानक से ये फिलोसफर बन जाते हैं।
देखिए, माननीय चंद्रचूड़ साहब बहुत विद्वान आदमी हैं, पूरी उनकी पढ़ाई लिखाई दिल्ली में हुई और उसके बाद विदेशों में हुई। मुझे नहीं पता कि चंद्रचूड़ साहब को दिल्ली के बाहर गाजियाबाद की क्या सिचुएशन क्या है, मेरठ में क्या सिचुएशन है, हापुड़ में क्या होता है, सहारनपुर में क्या होता है, देवबंद में क्या होता है, ज़मीन पे क्या होता है, उनको पता है। शायद इसलिए भी नहीं पता होगा, उनके पिताजी भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे हैं, लंबे का समय तक रहे हैं, तो उनकी परवरिश एक बड़े प्रोटेक्टेड एरिया में हुई है, पूरी पढ़ाई लिखाई बड़े प्रोटेक्टेड एरिया में हुई है। मार्केट जब जाते होंगे तो भी पुलिस का पूरी सुरक्षा रहती होगी, कॉलेज जब गए होंगे तो भी पूरी सुरक्षा रही होगी। तो शायद वो भारत की समस्याओं से शायद परिचित नहीं है, ऐसा मुझे लगता है। क्योंकि अगर उनको पता होता मदरसों में क्या होता है तो शायद वो ऐसा स्टेप नहीं लेते, हाई कोर्ट के फैसले को स्टे नहीं करते। दूसरा, मुझे ऐसे भी लगता है कि जो हमारे माननीय जजेस हैं ये केवल अंग्रेजी का वामपंथियों वाला पेपर पढ़ते हैं। शायद वो अगर वो दैनिक जागरण पढ़ते, अमर उजाला पढ़ते, दैनिक भास्कर पढ़ते,
नहीं, हिंदी शायद नहीं आती होगी पढ़ना,
या, या तो आती नहीं होगी या हिंदी पढ़ने में इंसल्ट फील होती है कि हिंदी का अखबार क्यों पढ़ूं, तो कोई हिंदी अखबार है इमेज खराब हो जाएगी।
कोई देख लेगा घर के अंदर हिंदी अखबार है तो इमेज खराब हो जाएगी।
तो भगवान जाने क्यों उनको जानकारी नहीं है, या तो हिंदी का चैनल नहीं देखते या हिंदी अखबार नहीं पढ़ते। मुझे ऐसे लग रहा है वो केवल अंग्रेजी का चैनल देखते हैं और अंग्रेजी अखबार पढ़ते हैं, नहीं तो ऐसा फैसला नहीं लेते। क्यों मैं कह रहा हूं? क्योंकि हिंदी के अखबारों में और भी रीजनल अखबारों में फ्रंट पेज पे खबरें छपी हैं जहां मदरसों में हथियारों का जखीरा पकड़ा गया है, जहां मदरसों में बम बारूद पकड़े गए हैं, जहां मदरसों में घुसपैठियों को संरक्षण दिया गया, ये फ्रंट पेज पे निकली है।
आप पहले दर्शकों को आप ये बताइए ये केस क्या था? हाँ
केस ये था, हाँ केस ये था कि एनसीपीसीआर जो बच्चों का संगठन है, आयोग है, उसने Uttar Pradesh में जांच किया, उसको शिकायतें आई कि मदरसों में हिंदू बच्चों को पढ़ाया जा रहा है, धीरे धीरे उनका ब्रेन वॉश करके उनको कन्वर्ट किया जा रहा है, ठीक है।
राइट।
उन्होंने चिट्ठी लिखी केंद्र Uttar Pradesh सरकार को कि भाई ये सरकारी पैसे से ऐसे क्यों चल रहा है। तो सरकार, और मामला फिर कोर्ट में गया, कोर्ट में हाई कोर्ट ने उस पूरे मामले को, पूरे कानून को ही स्ट्रक डाउन कर दिया जो मदरसा वाला कानून था, और सरकार को छूट दे दिया कि भाई ठीक है, आप भारत में इनको मदरसों को मॉडर्नाइज, वहाँ मॉडर्न शिक्षा दीजिए। ये पूरा इश्यू था। अब ये जो परिणाम हो रहा है इसमें तीन चार बातें बड़ी गंभीरता के साथ मैं कह रहा हूं। सुप्रीम कोर्ट का 2011 का जजमेंट है, तीन जजों का जजमेंट है, justice Panchal, justice Verma, justice Chauhan का जजमेंट है, जिन्होंने कहा था कि भारत में समान शिक्षा होनी चाहिए, कम से कम आठवीं तक समान शिक्षा होनी चाहिए। 2011 की बात बता रहा हूं जी।
एक वन नेशन वन सिलेबस हो, वन नेशन वन करिकुलम हो, सब अपनी अपनी मातृभाषा में पढ़े, लेकिन शिक्षा समान हो। और उसमें यह भी लिखा हुआ इससे देश की एकता अखंडता मजबूत होगी, आपसी भाईचारा बढ़ेगा, बच्चों में कंप्लीट ओवरऑल डेवलपमेंट होगा, सबको समान अवसर मिलेगा। ये सुप्रीम कोर्ट का खुद का जजमेंट है। अलग अलग बार बार कई सारे कमीशन ये कह चुके हैं भारत में यूनिफॉर्म एजुकेशन होना चाहिए। आर्टिकल 16 कहता है सबको समान अवसर मिल, मिलना चाहिए, समान अवसर तभी मिलेगा जब सबको सब शिक्षा समान होगी। बार बार एक आर्टिकल 30 का जो मिस इंटरप्रिटेशन हो रहा है वो दिक्कत कहां से रही है? संविधान में लिखा है आर्टिकल 30 में जो माइनॉरिटी है वो अपना स्कूल खोल सकते हैं, लेकिन सवाल है कि सुप्रीम कोर्ट ने आज तक ये डिफाइन ही नहीं किया माइनॉरिटी कौन है। मेरी पीआईएल चल रही है, आज तक नहीं डिफाइन किया माइनॉरिटी कौन है।
वो डिफाइन नहीं करेंगे
हमने मांग किया है कि आप माइनॉरिटी को जो देना है दे दो, लेकिन पहले माइनॉरिटी को डिफाइन करिए।
भाई। मैं तो ये कह रहा हूं, माइनॉरिटी का डिफिनेशन जिस दिन आएगा मुसलमान माइनॉरिटी नहीं रहेगा।
मैं कह रहा हूं भाई, बड़ी सीधी सी बात है, माइनॉरिटी का मतलब एनी ग्रुप और community which is socially, economically, politically non dominant and inferior in population less than one percent, एक परसेंट से कम होना चाहिए।
पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में दो परसेंट एक बेंचमार्क रखा गया है कि उससे कम हो उसको माइनॉरिटी का दर्जा मिलेगा।
हाँ भैया, भारत में एक तिहाई लोकसभा क्षेत्र जहां तय, जिसको आप माइनॉरिटी कहते हो वो तय करते हैं कौन जीतेगा। जिसको आप माइनॉरिटी कहते हो वो एक तिहाई विधानसभाओं में वो विधायकों का भविष्य तय करते हैं, वो तय करते हैं कौन जीतेगा। एक तिहाई पार्षदों का भविष्य जिसको आप माइनॉरिटी कह रहे हैं वो तय करते हैं। भारत के नौ राज्यों की डेमोग्राफी बदल चुकी है, आठ सौ जिलों में से दो सौ जिलों में हिंदू,
ये तय करते हैं किसकी सरकार बनेगी और ये माइनॉरिटी कैसे हो जाएंगे।
आठ सौ जिलों में दो सौ जिलों की डेमोग्राफी बदल गई, छह हज़ार तहसील में पंद्रह सौ तहसीलों की डेमोग्राफी बदल गई है। और माइनॉरिटी पे अभी तक दुनिया भर की माइनॉरिटी चल रही, माइनॉरिटी कमीशन चल रहा है, माइनॉरिटी फिल्म इंडस्ट्री चल रही है, सब कुछ, लेकिन माइनॉरिटी कौन है ये नहीं बता रहे।
अच्छा, ये तो फिर यूपी यूपी सरकार की तरफ से ये बात नहीं कही गई, क्योंकि मैंने इंटरव्यू लिया था मोहम्मद आरिफ खान का, उन्होंने तो साफ साफ कहा था कि ये मदरसे के अंदर क्या पढ़ाया जा रहा है ये तय होना चाहिए बाहर से।
नहीं नहीं, जब राइटtoeducation एक्ट आया था दो हज़ार नौ में तो चौदह साल तक के सारे बच्चों पे राइटtoeducation एक्ट लागू होता था। दो हज़ार ग्यारह में सुप्रीम कोर्ट खुद भी कह रहा है कि सबको समान शिक्षा मिलनी चाहिए, और जमीयत उलमा हिंद और पर्सनल लॉ बोर्ड राहुल गांधी के ऊपर, राहुल गांधी से मीटिंग करते हैं, और दो हज़ार बारह में तुरंत ही राइटtoeducation में अमेंडमेंट लाके मदरसों को बाहर निकाल दिया गया। बवाल ना हो इसलिए गुरुकुल को भी बाहर निकाल दिया। अरे गुरुकुल कोई दिक्कत ही नहीं, गुरुकुल ने तो कभी नहीं गया था हमको राइटtoeducation दायरे से बाहर निकालो। जमीयत उलमा हिंद गया था, पर्सनल लॉ बोर्ड गया था, वो कहते नहीं चोर की दाढ़ी में तिनका। अगर उनको राइटtoeducation के दायरे में रहने से कोई दिक्कत थी तभी तो बोले थे हमको बाहर निकालो।
वो तो वहां
और हो क्या रहा, उसका नतीजा क्या हुआ? मदरसों में कौन टीचर है सरकार को नहीं पता, मदरसों में कौन बच्चा पढ़ रहा है सरकार को नहीं पता, मदरसे क्या पढ़ाया जा रहा है नहीं पता, मदरसों में कौन सी किताब पढ़ाई जा रही सरकार को नहीं पता, मदरसों की किताब कभी मार्केट में मिलती ही नहीं है।
क्या पढ़ाया जा रहा है ये भी नहीं पता।
सबकी किताब आपको मार्केट में मिल जाएगी लेकिन मदरसों की किताब आपको मार्केट में नहीं मिलेगी। ऐसी भगवान जाने क्या ऐसी किताब पढ़ा रहे हैं।
नहीं, वो तो आरिफ मोहम्मद खान बताए कि वहां तो बताया जा रहा है भाई काफिर के बारे में पढ़ाया जा रहा है कि काफिर को जो है उसको खत्म कर देना।
भैया मदरसों में वंदे मातरम बोलना हराम है सिखाया जा रहा है, भारत माता की जय कहना हराम है, माता पिता का पैर छूना हराम है, ठीक है, होली दिवाली दशहरा पोंगल मनाना हराम है न, मतलब मदरसों में ये सिखाया जा रहा है ना भारत को मानना, ना भारत की संस्कृति को मानना, ना भारत की परंपरा को मानना, ना भारत के रीति रिवाज को मानना, कपड़ा विदेशी स्टाइल में पहनना है, दाढ़ी विदेशी स्टाइल में रखना है, सब कुछ विदेशी टोपी विदेशी स्टाइल में रखना है, मतलब भारत का कुछ करना ही नहीं है। पीएफआई का सेंटर मदरसा, सिमी का सेंटर मदरसा, कितने सारे अलगाववादी वहां से पकड़े जा चुके हैं, कितने सारे आतंकवादी पकड़े जा चुके हैं। घुसपैठियों का सेंटर मदरसा, बांग्लादेशी जो घुसपैठी आते हैं उनका पहला सेंटर मदरसा होता है, कागज वागज बनाने की प्रक्रिया वहां शुरू होती है, धर्मांतरण का सेंटर मदरसा। लेकिन माननीय सुप्रीम कोर्ट के जज कह रहे हैं कि नहीं नहीं मदरसा ये माइनॉरिटी का राइट है, तो कैसे माइनॉरिटी, माइनॉरिटी का राइट क्या भारत को बर्बाद करना है क्या? एक चीज मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ कर रहा हूं मनीष जी, इस भारत के संविधान को उपयोग करके ही संविधान को खत्म करने की बहुत बड़ी साजिश चल रही है। भारत के लोकतंत्र को खत्म, लोकतंत्र को उपयोग करके लोकतंत्र को खत्म करने की साजिश चल रही है, संविधान का उपयोग करके संविधान को खत्म करने की साजिश चल रही है, और माइनॉरिटी का उपयोग करके मेजॉरिटी को खत्म करने की साजिश हो रही है। भारत के दुख इस बात का है, हमारे माननीय जजों को धर्म और रिलीजन के बीच में अंतर ही नहीं पता, उनको धर्म और मजहब के बीच में डिफरेंस ही नहीं पता। धर्म जोड़ता है, मजहब तोड़ता है। मेरी पीआईएल चल रही है इसके ऊपर, सरकार को नोटिस गया हुआ है। भैया धर्म क्या सिखाता है? वसुधैव कुटुंबकम, नारी तू नारायणी, सर्वमंगल मांग, मांगले, सबका साथ सबका विकास। मजहब क्या सिखाता है? मैं हम केवल हमारे लोग ठीक हैं, बाकी सारे काफिर हैं, इनको ये करो वो करो वो करो, मतलब दुनिया भर की चीजें सिखाई जाती है। और मदरसों में सारी बातें सिखाई जाती है। मदरसा और गुरुकुल कभी एक समान नहीं हो सकता। और भारत की बर्बादी का जो सबसे बड़ा, जो भारत में अराजकता फैल रही है, जो भारत में पत्थरबाजी बढ़ रही है, भारत में जो जिहाद बढ़ रहा है, जो भारत में थूकने की, पेशाब करने की, लैट्रिन करने की जो फल फूल में मिलाया जा रहा है, जो भारत में ट्रेन के सामने पटरियों पे गैस सिलेंडर रखा जा रहा है, इन सब के पीछे एक सोच है, पाक नापाक की सोच। और वो पाक नापाक की सोच, हराम हलाल की सोच मदरसों से शुरू होती है, मदरसों में दी जाती है।
और सुप्रीम कोर्ट को ये समझ में नहीं आ रहा है, चीफ जस्टिस को ये बात समझ में नहीं आई।
उसका एक ही कारण है ना ये हिंदी का अखबार पढ़ते हैं, ना हिंदी चैनल देखते हैं, ना लोगों से मिलते हैं। सब इनके दादा परदादा बड़े बड़े अंग्रेजों के जमाने में बैरिस्टर, कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाई हुई, कभी देखा नहीं, कभी समझा नहीं। मुझे तो कई बार आश्चर्य होता है, कहें कि नहीं नहीं सारे रिलीजियस बुक एक समान होते हैं। अरे एक बार भगवत गीता को पढ़ के बाइबल कुरान को पढ़ो तो।
तो अब, अब, अब इसमें
और इनकी हिम्मत मैं आपको बता दूं एक बात और, बाइबल पे आप वेद के ऊपर शास्त्रार्थ करिए, किसी का गला नहीं कटेगा। आप भगवत गीता रामायण की जो जो कुछ बातें लिखी हैं उस पर शास्त्रार्थ करिए, कोई कुछ नहीं होगा। ढोल गंवार शूद्र पशुनारी पे कितनी बार शास्त्रार्थ हो चुका है, कितने हो चुका है, वो कहीं कुछ नहीं हुआ है।
रोज होता है, रोज टीवी टीवी रोज गालियां पड़ती है।
और वहीं वसीम रिजवी चले गए, बोले ये 26 आयतें आतंकवाद फैलाती हैं, नफरत फैलाती हैं। सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट के जज साहब नरीमन साहब ने उस आयतों को पढ़ने भी नहीं दिया, वकील को मतलब फाइल खोल के पढ़ने तक नहीं दिया था और पचास हजार रुपए की पेनल्टी लग गई थी। इतना खौफ है। सच्चाई तो यह है, ये भारत में संविधान है क्योंकि हिंदू बहुसंख्यक है, भारत में लोकतंत्र है इसलिए हिंदू बहुसंख्यक है।
जिस दिन हिंदू कमजोर हो जाएगा ये न संविधान रहेगा ना यह देश रहेगा।
अरे देख, देख लो ना, बांग्लादेश में पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के जज से इस्तीफा करवा लिया, सुप्रीम कोर्ट के जज भाग के आए थे बॉर्डर पे, बीएसएफ वालों ने पकड़ा हमारे, और अभी प्रधानमंत्री वहां से भागी हुई हैं, राष्ट्रपति घर घेर लिया है। पाकि-, अभी पाकिस्तान में क्या हुआ था, सुप्रीम कोर्ट के जज ने एक बात कह दिया था कि पाकिस्तान में रहने वाले सभी लोग समान हैं और सबको फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, पूरा पाकिस्तान घेर लिया। सुप्रीम कोर्ट के जज जो थे पाकिस्तान के, अपना अपना कोर्ट छोड़ के चैम्बर में भागे और वहां सेना आई, उनको सुरक्षित ले गई है। ये हालत है भारत में, जो सारी बातें चल रही हैं क्योंकि हिंदू बहुसंख्यक है। ये शायद ना हमारे सांसदों को समझ में आ रही है, ना विधायकों को समझ में आ रही है, और ना ही हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जजों को समझ में आ रही है।
लोग थूकेंगे पांच पचास साल बाद,
बड़ी सीधी सी बात है, इनको समझ में नहीं आ रही। इनको,
लोग इनके नामों पे थूकेंगे कि इन लोगों ने क्या कर दिया देश का।
इनको आ, मैंने कहा ना, ये नार्सिज्म, मैग्लोमोनिया और स्टॉकहोम सिंड्रोम, ये तीन बड़ी खतरनाक बीमारियां हैं। इन बीमारियों का अगर इलाज नहीं हुआ तो आने वाले समय में बहुत ही बड़ा हमारे लिए खतरा है।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद जिस तरीके से आपने चीजों को एक्सप्लेन किया कि सुप्रीम कोर्ट के जरिए किस तरीके से एक जो साफ-साफ चीजें जो गलत हो रही है आंखों के सामने, उसको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जस्टिफाई किया जा रहा है। भगवान मालिक इस देश को बचाए, भगवान ही बचा सकते हैं, क्योंकि देश चलाने वाले लोगों के हाथ में कुछ नहीं बचा। आप आप देखते रहिए CapitalTV। हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।